एक तरफ करोना महामारी का दौर जारी रहा जिसके चलते कई मामले सामने आए हैं वहीं दूसरी तरफ इस महामारी के दौर में लोगों को परिशानी का सामना भी करना पड़ा लेकिन इस महामारी में एक विक्ती समास के लिए संदेश दे गया रिष्टों की एहमेत क्या होती है कोई डौलाजी विधान सवक्षेतर के सुन्डला पंचयत भर्वा निवासी दीपकुमार से जाने दीपकुमार की पत्नी की दोनों कीडनिया काम करना चोड़ गई थी इसक पत्नी चंदर रेखा के लिए अपनी एक किडनी दान कर दी हालांकि 5-6 महीने तक चले इस इलाज के दौरान पत्नी और पती दोनों चंडीगर में रहे ऐसे में दीपकुमार की दोनों बच्चे घर में रहे लेकिन आखिरकार अब दोनों पत्नी ठीक होकर अपने बच्चो कि अपने बच्चे अपने रहे हैं मैं सुनूला पंचाईत के गाउं भारहां से बिलाओं करता हूं और दो सार पहले मेरे वाइफ चो थे ओो किडनी की बिमार से गरशित हुए जब में पता चला कि आपकी मत आपकी मत आपकी बिमाइफ की दोनों किडनी अखराब ज़ दो मैं कुछ दिन रहे शिंबला के बाद फिर जब कुछ रजाल टरनीज अच्छे सामने आए तो मजबून पीजिया चंडी गड़ा में जाना पड़ा और दो सार तक वहां तक कमसका महरा इलाज चला और कापी मुसीबते वहां पर भी देखने को पड़ी चंडी गड़ तना हम जो हमने सोच है वहां तक नहीं पहुंच पाएंगे फिर दिक्त यह थी कि डॉक्टर ने भी जवाब दे दिया था कि या तो इसका एक ही लाज़ या तो ट्रांस्प्रांट करें या तो डैलसिस करें यह तोनों ही हैं जो और डैलसिस पे भी इतना लंबा सफर हमनी कर पा बाती है दे कि भुवान के देह से यह रहा कि जो ब्लड गुर्प था हमारा दोनों का बी पॉस्टिब था और जिसके लिए फिर मैंने इम्मत रखी जो होगा और देखा जाएगा और मैंने सोच ले कि अब मैंने अपनी देने के बचारें बचार कर लिए फिर मैं डॉक्तर से मने खुद परमर्श किया कि अब इसका आगे कि आथ में खा कि कोई भी किड़नी दे सकता है अगर ब्लड गुर्प सेम है तो फिर उसके लिए मैंने अपना बिचार अबना है कि मैं खुद किरनी दूँगा तो यह है कि हमने तो बहुत ज्यादा बहुत ज्यादे उसमें ह जो हम घह थें करिके वह हम बता नहीं सकते हैं जब हम पहले होस्पितल में गए तो हम पहले शिमला में गई उसके बाद हमें शिमला मैं कोई मेई करो ने मीला फिर जाके हम चेंडीगर में गईे, चेंडीगर में जाके हमेरे ऐसे पता लगे कि हमेरे दोनों किड्निया खराब हो गई हैं। तो डोक्टर ने जो ऐसा बोलओiin हमें ऐसा था कि अब पता नी भगवान, का किरें कि पहली बार सुना था, हमने किड्नी का तो नाम ही नी सुने इस बीमारी का कभी नाम ही नी सुना था जब हमें पता चला तो हम एनके बहुत जादे हो गे थे प्रेशर में आगे कि अब हम क्या करें फिर क्या करें सबी लोगों ने हमारे साथ बहुत जादा साथ दिया तो हमने सोचा कि अब क्या करें अब बड़ा मुश्किल पड़ गया है, हम कुछ नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी मेरे पती ने हिम्मत नहीं हा रही, इन्होंने मुझे बड़ा होसला दिया, कि नहीं मैं हूँ तिरे साथ में हूँ, तु वस खुद अपना होसला रखेजी, तो मैं तिरे साथ हूँ बिलकुन, इन्होंने मेरे को दी की नी दी, आज मैं इनकी वज़े से ठीक हूँ, अपने बच्चों को सुमाल रही हूँ, आके अपने परिवार को देख रही हूँ उजवल हिमाचल के लिए ढलाजी से मन्जूर पठान की रिपोर्ट